So hello friends, my name is Rahul Tiwari and YouTube channel Technical Rahul दोस्तों यहाँ पर आपको याद होगा कुछ दिन पहले मैं आपको इन्फर्म किया था कि Realme अपनी Q-series का एक नया smartphone launch करने माले है जिसमें आपको यहाँ पर 5G वह देखने के लिए मिलेगा इसके साथ दोस्तों अगर आप चैनल पर पहली बार आये है चैनल पर पहली बार विजिट किया है तो जवर से सब्सक्राइब कर लिजेगा ताकि मैं से तरह कोई वीडियो प्लोड करूँ तो जो वीडियो ऐसा से पहले हैं पर आपको देखने के लिए मिल जाए दोस्तों अगर बात करूँ आपसे यहाँ पर Realme Queue Series के इस नए कि क्या नाम होने वाला लेकिन यहाँ पर गर 91 Mobile की रिपोट की माने तो जाए कि यह जो स्माट्फोन हैर हो Realme Q2 के नाम से यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा दोस्तों ये वो स्माटफोन नहीं है जो कि मैंने आपको इनफॉर्म क्या था कुछ दिन पहले, जो कि आपको सस्ते में लेखने के लिए मिलेगा, जहांपर आपको ट्रिपल डियर, क्यामरा वगरा सूव किया गया था, दोस्तों ये एक अलग स्माटफोन है, वो ये आप कह सकते हैं कि होने वाला है दोस्तों यहाँ पर बात करता हूँ सबसे पहले इसे स्मार्टफून के सभी कुछ features वगरे के बारे में तो दोस्तों यहाँ पर Chase की तरब से Realme Q series officially tease भी कर दी गई है जहाँ पर दोस्तों आप स्क्रीन पर इमेज भी देख पारा हूँगे यह Q को हाइलाट करने की कोसिस कर रहे है और यहाँ पर इसे स्मार्टफून की जो बैक की इमेज है वो भी निकल करके आचुकी है तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं जो 5G देखने के लिए मिलने वाला है अब प्रोसेसर कौन सा होता है फिलाल इसको भी confirm नहीं किया गा देखते हैं क्या होता है लेकिन यहाँ पर आपको 5G देखने के लिए मिल जाएगा उसके साथ इसे स्मार्टफून में आपको पीचेक साथ जो back panel दिया गया है वो plastic आपको देखने के लिए मिलने वाला है यहाँ पर दोस्तों हलकी gloss टैप की जो finishing है वो आपको देखने के लिए मिल जाएगी अब दोस्तों OLED display panel है तो यहाँ पर आपको in display fingerprint sensor भी देखने के लिए मिल जाएगा Realme के इस नए upcoming Realme Q series के smart phones की अब बात करता हूँ आपसे यहाँ पर इसे smart phone के price वगरा और यहाँ पर इसे smart phone के launch date के बारे में तो यह जो smart phone वो 13 October को launch होने जा रहा है चाइना में सबसे पहले चाइना बजाएगा में भी उसके बात देखते हैं जो smart phone है वो इंडिया में आता या फिर नहीं आता है और आता है तो किस नाम होगार से यहाँ पर smart phone आता है फिलाल इंडिया को लेकर के अभी तक कोई भी confirmation नहीं है और दोस्तों अगर बात करूँ price की तो price यहाँ पर जो Realme X7 series की price गई थी चाइना में उसी के आस पास में जो smart phone है इसकी भी price यहाँ पर चाइना में दिखने के लिए मिल जाएगी तो दोस्तों यह पूरी detail होने वाली है अब Realme Q series में भी एक नया smart phone आ रहा है उसके बाद Realme Q series में भी आपको काफी सारी जो smart phone से वो देखने के लिए मिलने वाला है और जो smart phone मैंने कुज दिन पहले आपको inform गया था जिसमें आपको triple rear camera दिखाए गया था और single punch distributed behind दिखाए गया थी IPS LCD display panel दिखाए गया था दोस्तों वो smart phone भी digital chat season की तरफ से ही confirm किया गया था और में भी दोस्तों इस smart phone के बाद में ही हो जो smart phone है यहाँ पर देखने के लिए मिल जाए और दोस्तों एक exclusive चीज़ आपको बता देता हूँ यह जो smart phone है वो realme का पहला smart phone होने वाला है जिसमें आपको realme y 2.0 out of the box देखने के लिए मिल जाएगी तो जिस दिन यह smart phone launch होगा में भी उसी दिन जो realme y 2.0 है वो भी officially launch कर दिया जाएगा तो यह पूरी डिटेल होने वाली है जैसे यहाँ पर smart phone launch होता है 13 October को जरूर से सभी कुछ आपको यहाँ पर inform कर दोगा अब दोस्तों आप क्या कहना इस नया upcoming smart phone के बारे में जरूर से अपनों opinion मुझे यहाँ पर comment करके बता दीजेगा अब फानली दोस्तों यही था कुछ इस वीडियो में आसा करता हूँ छूड़ी अनकारी सामें आ गई होगी अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को like comment सेर्ज हो कर दीजेगा अभी तक आपने मारे चैनल को सब्सक्राइब में किया सब्सक्राइब कर वेलकर प्वेस कर लिचेगा